Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे National Human Rights Commission के बारे में, एनएचआरसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। कुछ पुरानी यादें ताज़ा करते हैं। क्लास नाइन्थ में भी आपका चैप्टर था राइट्स के बारे में, फंडामेंटल राइट्स के बारे में, और ध्यान हो तो हमने आपको उसके उस चैप्टर में भी एनएचआरसी के बारे में बताया था, National Human Rights Commission के बारे में। अब डिफरेंस कहाँ आ जाता है, देखो वहां पे जो एनएचआरसी के बारे में पढ़ा था, वहां पे जो राइट्स भी पढ़े थे तो वो इतने एक्सटेंसिवली नहीं पढ़े थे हमने, ठीक है। और अब क्या कर रहे हैं हम, बहुत एक्सटेंसिवली पढ़ ले पढ़ रहे हैं उन्हें, ठीक है। तो वैसे ही एनएचआरसी के बारे में और कुछ पढ़ेंगे, कुछ ज्यादा पढ़ेंगे जो नाइन्थ में आप पढ़ के आए उससे थोड़ा और, ठीक है। देखिए सबसे पहली चीज क्या, राइट्स, जो भी हमने पिछले वीडियो में देखा राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी में, क्या कि real test of rights depends on their actual implementation. अधिकार दे देने से अधिकार नहीं कहला जाएंगे वो, उनका इंप्लीमेंटेशन कितना हो रहा है, वो अधिकार मिल रहे हैं तो वो आप उस, उसे एक्सरसाइज भी कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। उसका वॉयलेशन हो रहा है तो रिस्टोरेशन मिल रहा है नहीं मिल रहा है, क्या आपके लिए कोई आवाज खड़ी है अगर आपके राइट्स का एक्सप्लॉयटेशन होता है तो। तो तरह तरह के सवाल हैं। अब होता क्या हमारी कंट्री में, ठीक है, हमारी कंट्री में वर्ल्ड में कहीं पे भी चले जाइए, पुअर इलिटरेट लोग जो रहेंगे, ठीक है, जिन्हें अवेयरनेस नहीं रहेगी उतनी, तो वो ज्यादा वल्नरेबल रहेंगे किस चीज के टुवर्ड्स, एक्सप्लॉयटेशन के टुवर्ड्स, ठीक है। उनका एक्सप्लॉयटेशन होना बहुत आसान है, मतलब अगर देखा जाए तो relatively they are more vulnerable, ठीक है। अब इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जो क्या करते हैं, जो उस वल्नरेबल सेक्शन के लिए, पुअर इलिटरेट, ठीक है, अनअवेयर सेक्शन के लिए क्या करते हैं, काम करते हैं, उन्हें उनके अधिकारों के बारे में बताते हैं, ठीक है। देखो सिंपल सी चीज है, क्या होता है कि आपको आपके अधिकार पता चल गए, ठीक, अब आप क्या करेंगे, आपके साथ में अब एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो रहा है, लेकिन ऐसा एक सोसाइटी का सेक्शन रहेगा जिसे उसके अधिकार के बारे में नहीं पता है, और नहीं पता है इसी कारण से उसका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, आया ना समझ में, नहीं पता है इसी कारण से एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। तो अब आपको जब पता है तो आप क्या करते हो, आप उसकी मदद कर देते हो, ठीक। वही चीज यहां पे हो रही है। क्या हो रहा है कि इस तरह से जब राइट्स का एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन देखें तो वहां पे बहुत सारे लूप होल्स थे, एक्सप्लॉयटेशन चल रहा था, तो बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन, इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है, independent organisations like the People's Union for Civil Liberty, PUCL, ठीक है, ये ये जो ऑर्गेनाइजेशन है एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती थी, and this was established by Jayaprakash Narayan, ठीक है, इन सेवनटीन, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स, 1976 में एस्टैब्लिश करी थी। तो इस तरह से क्या है ये, मतलब आप कंसिडर कर लो इसे एनजीओ की तरह से एक, ठीक है, जो जिन लोगों को अपने अधिकारों के बारे में नहीं पता है, जिनके साथ में गलत हुआ है, तो उनकी मदद करती थी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। This organisation was standing for human rights, वो इंडिविजुअल्स के, ह्यूमंस के राइट्स के लिए खड़ी थी, ठीक है। तो एक पीयूसीएल हो गई, बहुत सारे अगर आपने इसे देखा होगा ना तो इन्होंने गवर्नमेंट के अगेंस्ट में केस करके रखे हैं इन ऑर्गेनाइजेशंस ने। क्यों? क्योंकि वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में इसलिए केस करा है क्योंकि वो किसी एक इंडिविजुअल की मदद कर रही है, वो इंडिविजुअल नहीं कर सकता था तो उस इंडिविजुअल का जिम्मा उठाया ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस ने, ठीक है। बड़े बड़े इश्यूज जहां होते हैं, जहां ह्यूमन राइट वॉयलेशन हो रहा है, बहुत सारे मजदूरों के साथ में अगर क्या हो रहा है, गलत हो रहा है, तो उन सारे मुद्दों को ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस ह्यूमन राइट्स को क्या करती है, एक प्लेटफॉर्म देती है कि यार ये गलत हुआ है, ठीक है। तो पीयूसीएल हो गया। वैसे ही क्या है कि People's Union for Democratic Rights, ठीक है, have been working as watchdog against the violation of rights, ठीक है, watchdog against the violation of rights, this is the keyword. ये निगरानी रखती है कि राइट्स का वायलेशन ना हो, ठीक। अब देखो क्या हुआ, हम National Human Rights Commission पढ़ते पढ़ते कहां बह गए, ठीक। तो मैं आपको वापस टॉपिक पे लाता हूं। जब गवर्नमेंट ने ये ऑब्जर्व किया कि यार इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस ह्यूमन राइट्स के बारे में इतना सोच रही तो हमें भी कुछ करना चाहिए, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए 1993 में, ठीक है, 1993 में the government has established an institution. तो गवर्नमेंट ने इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश किया जिस इंस्टीट्यूशन का नाम था National Human Rights Commission. एक स्टैट्यूटरी इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश किया गवर्नमेंट ने बाय लॉ, एक लॉ बना के, ठीक है। अब क्या होता है, तो ये जो National Human Rights Commission establish किया, ये लोगो है, ठीक, National Human Rights Commission, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग, ठीक है। अब देखो क्या है, अब आपके मन में सवाल आए होंगे, कौन होते हैं इसके अंदर मेंबर, फंक्शंस क्या होते हैं, काम क्या करता है, अभी तक कुछ किया है नहीं किया है, कोई चैलेंजेस, कोई लिमिटेशन है क्या इसके सामने। ये देखो, ये आपका पता क्या रहना चाहिए, फ्रेमवर्क रहना चाहिए। कभी भी किसी भी चीज को पढ़ो ना तो उसको ये डायमेंशन से पढ़ लो कि क्या है वो, कैसा है, कैसे काम करता है, क्या किया है, क्या चैलेंजेस है। तो अब आपको रटना नहीं पड़ेगी चीजें। अब आपने क्या कर लिया, अलग अलग ब्लॉक्स बना लिए। अच्छा, कंपोजिशन मुझसे किस, मतलब मुझसे अगर कहा जाए कि एक ऐसे लिखो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन पे, तो अब आपको एक ही इंट्रोडक्शन दे दिया, ठीक है। इंट्रोडक्शन देने के बाद में क्या आपने ब्लॉक्स बना लिए अलग अलग कि हाँ उसका कंपोजिशन ये है यार, उसने अभी तक क्या किया है, कैसे काम चलता है, कुछ चैलेंजेस हैं क्या उसके सामने, कोई लिमिटेशन है क्या। तो अब आपको रटना नहीं पड़ेगी चीजें। आपने क्या कर लिए, ब्रॉड कह सकते हैं बॉक्स बना लिए, ब्रॉड स्फीयर्स बना लिए जिसमें आप आंसर फिट कर दोगे अपना, बस दैट्स इट, काम बन गया, ठीक है। तो क्वेश्चन डायरेक्ट ये आएगा, functioning of National Human Right Commission, ठीक है, what are the major achievements till date, या फिर what is the major limitation, short में आ जाएगा। ब्रॉड में लॉन्ग आंसर में कैसा आ जाएगा आपका कि National Human Rights Commission के ऊपर क्या लिखो, शॉर्ट नोट लिखो, ठीक है। तो उस तरह से आपको ध्यान रखना है चीजें। कॉम्पिटिटिव्स की जो तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा और हटके इसके ऊपर फैक्चुअल डिटेल्स, जैसे एक होमवर्क आपको भी दे देते हैं, ठीक है। चेयरपर्सन कौन है, ठीक है, presently who is the chairperson of National Human Rights Commission, ये आपको गूगल करना है, ठीक है, ये आपका होमवर्क हो गया। तो जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं उसको थोड़ा सा इससे बाहर भी जाना पड़ेगा। मैं कोशिश करता हूं कि एक्स्ट्रा डिटेल्स को इनकॉर्पोरेट कर लूं, क्लियर है।
तो अब देखो क्या है, तो अगर हम ऐसे देखें तो कंपोजिशन क्या है, the National Human Rights Commission NHRC is composed of former chief justice of the Supreme Court. तो अधिकतर जो former chief justice of Supreme Court होते हैं, ठीक है, CJI chief justice of India जो होते हैं, chief justice of Supreme Court जो होते हैं, ठीक है, और जो रिटायर हो गए, फॉर्मर लगा दिया ना, तो वो एक मेंबर होते हैं, और अधिकतर जो चेयरपर्सन होते हैं तो वो यही होते हैं, ठीक है। जो फॉर्मर चीफ जस्टिस होते हैं, जो पहले कभी चीफ जस्टिस रहे हैं, तो रिटायरमेंट के बाद में उन्हें National Human Rights Commission का चेयरपर्सन बना दिया जाता है, ठीक है। फिर और कौन कौन होते हैं इनके साथ में, तो फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, एक कोई ऐसा इंसान भी होता है जो फॉर्मर जज रहा है सुप्रीम कोर्ट का, अब former chief justice of high court, ठीक है, और हाई कोर्ट के साथ साथ में जैसे आपकी बुक में नहीं दिया, लेकिन जो प्रेजेंट जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के वो भी मेंबर बन जाते हैं। तो इस तरह से ये कंपोजिशन हो गया किसका, National Human Rights Commission का, ठीक है। और क्या होता है, two other members who have knowledge and practical experience in matters relating to human rights, ठीक है। दो ऐसे चुनिंदा लोग भी होते हैं जो ये जुडिशरी से नहीं आते। देखो अधिकतर लोग इसमें जुडिशरी वाले हैं, ठीक, लेकिन ऐसे लोग भी रहते हैं कि जरूरी नहीं कि आप जुडिशरी में जुड़े हुए हो तो ही आप National Human Rights Commission के मेंबर बन सकते हो, ठीक है। ऐसे लोग भी होते हैं जिनको क्या है, नॉलेज हो, ठीक है, matters relating to human rights. तो जो अभी कमीशन हमने पिछले वीडियो में पढ़े थे, ध्यान है कुछ, commission for scheduled tribe, commission for scheduled caste, commission for women, national commission for women, national commission for minority, तो इन सारे कमीशंस के जो चेयरपर्सन, जो मेंबर होते हैं ना, वो बाद में National Human Rights Commission के मेंबर चेयरपर्सन बन जाते हैं। आगे समझ में, तो ये टू अदर मेंबर कहां से आएंगे, ध्यान आया थोड़ा। तो इस तरह से क्या है कि एमिनेंट पर्सनालिटीज जो रहती है उन्हें भी मेंबर बना दिया जाता है National Human Rights Commission का। So this was about the composition of National Human Right Commission, ठीक। अब फंक्शन देखो क्या है, फंक्शन बहुत अच्छे से समझना, मजेदार तरीके से NCERT में लिखा हुआ है, एक एक वर्ड में एक एक कहानी छुपी है। The commission's function functions include inquiry at its own initiative. मान लो कहीं पे कुछ गलत हुआ, कमीशन को कानों कान खबर लग गई, तो अब क्या होगा कि कमीशन अपने खुद इनिशिएटिव पे जाके इंक्वायरी कर सकता है, सीक्रेटली कर सकता है, ओपनली कर सकता है, पुलिस की मदद ले सकता है, सारी चीजें, ठीक है। तो वो क्या करता है, inquiry at its own initiative, एक तो ये फंक्शन हो गया। और ऑन अ पिटिशन प्रेजेंटेड, ठीक है, और on a petition presented to it by a victim. अब मान लो मेरे साथ कुछ गलत हुआ, ठीक है, मेरे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ, ठीक, परेशान होऊंगा, रोऊंगा, गाऊंगा, सारी चीजें करूंगा। अब रिस्टोरेशन कहां से मिलेगा, इतना नॉलेज नहीं है मेरे पास कि मैं सुप्रीम कोर्ट तक जा सकूं। तो मैं क्या कर देता हूं कि यार एक कोई पहचान वाला है National Human Rights Commission में, तो उसे बताऊंगा अपनी समस्या, ठीक। अब मैंने जब National Human Rights Commission को अप्रोच किया तो National Human Rights Commission मेरे जाने के बाद में, ठीक है, पिटिशन मेरी मेरी अर्जी के ऊपर क्या कर सकता है, इंक्वायरी कर सकता है। तो ये फंक्शन होता है कि वो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, खुद पता चल गया तो खुद पहुंच जाएगा, या फिर किसी ने बताया तो पहुंच जाएगा, ठीक है। Into complaint of violation of human rights. Visit to jails, ठीक है, अभी आपके स्कूल वाले जो ले जाते हैं आपको, बोलते हैं कि सेब लेके आओ, बिस्किट लेके आओ, जेल विजिट पे चलेंगे हम, तो ये वैसी वाली जेल विजिट नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे जो विजिट टू जेल्स है तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के लोग जो होते हैं तो वो जेल्स में क्यों विजिट करते हैं? To study the to study the condition of the inmates, मतलब जो जेल में रह रहे हैं लोग उनकी कंडीशन क्या है, उन्हें साफ खाना मिल रहा है नहीं मिल रहा है, साफ सैनिटेशन फैसिलिटीज है या नहीं है, सेफ ड्रिंकिंग वाटर है या नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि वो भी ह्यूमंस है ना, जेल में डाल दिया इसका मतलब ये थोड़ी ना कि आप कुछ भी करो उनके साथ में। तो इस तरह से ह्यूमन Rights Commission के लोग जो रहते हैं तो जेल्स में जाते हैं, विजिट करते हैं। मैं आपको एक मतलब बता रहा हूँ डायमेंशन क्या है, उनका सिर्फ इंक्वायरी करने का काम नहीं होता है, ऐसे भी काम करते हैं। Undertaking undertaking and promotion promoting research in the field of human rights, ये भी एक इंपॉर्टेंट काम होता है। क्या कि इंक्वायरी करना, ठीक है, देखना कहीं कुछ गलत तो नहीं हो रहा, उसके साथ साथ में लोगों के बीच में अवेयरनेस कैसे बढ़ेगी ह्यूमन राइट्स के बारे में। जब आप उसके ऊपर बहुत सारी रिसर्चेस करोगे, जब उसके बारे में पढ़ा जाएगा, लिखा जाएगा, बात की जाएगी, कौन करेगा वो? तो वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के लोग ही तो करेंगे, ठीक है। तो undertaking and promoting research in the field, research करना, रिसर्च कैसे करना, तो अब यहाँ पे कोई लेबोरेटरी में जाके कोरोना वायरस का वैक्सीन नहीं तैयार करेंगे वो, ठीक है। मतलब वो क्या करेंगे यहाँ पे, लिटरेरी मटेरियल तैयार करना, ठीक है, रिपोर्ट्स बनाना, ये सारा सब कुछ, तो इस तरह से रिसर्च होती है, ठीक है। So this is the function of National Human Rights Commission, clear है। अब देखो आगे क्या है, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का हमने फंक्शन देख लिया, कंपोजिशन देख लिया, अचीवमेंट अगर देखें तो अभी तक क्या किया देश ने, देश में मतलब ह्यूमन राइट्स कमीशन ने 1993 में बना, अभी तक क्या किया, ठीक है। तो its most significant intervention has been on disappeared youth in Punjab. अब देखो ये कहानी बता देता हूं मैं आपको थोड़ी सी कि uh, पंजाब में जब राइट्स चल रहे थे, uh, मतलब नाइनटीन एटीज़ के आसपास का जब वो टाइम पीरियड है, 83 उस टाइम पे, ठीक है, पूरा इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड में जब पंजाब में दंगे चल रहे थे, तो खालिस्तान मूवमेंट और ये सारी चीज़ें जब हो रही थी पंजाब में, ठीक है। तो अब जब पंजाब में इंस्टेबिलिटी थी उस टाइम पीरियड में, ठीक है, तो पंजाब के जो यूथ थे, अब देखो क्या होता है, पुलिस को फ्री हैंड मिल गया था उस टाइम पे। पुलिस को ये बोल दिया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा कि अब आपके पास आज़ादी है कि आप ये वॉयलेंस को कम करो, ठीक है। तो पुलिस ने क्या करना स्टार्ट कर दिया था कि सस्पेक्ट के बेसिस पे कि हाँ यार ये इंसान शायद ये राइट्स वाली एक्टिविटी में या फिर हिंसा जो है उसे बढ़ावा देने में, ठीक है, वॉयलेंस को प्रोवोक करने में ये इंक्लूड इंडल्ज हो सकता है। तो पुलिस ने क्या करना स्टार्ट किया, लोगों को मारना स्टार्ट कर दिया था। तो बहुत सारे यूथ डिसअपियर होने लगे, मतलब ऐसे गायब नहीं हो जा रहे थे, इनविजिबल नहीं हो रहे थे, वो मिस्टर एक्स नहीं बन रहे थे, गायब ऐसे हो जा रहे थे कि उन्हें पुलिस मार दे रही थी, ठीक है। और फिर चोरी छुपे क्या किया जाता था, उन्हें उनका अंतिम संस्कार भी कर दिया जाता था। तो जब ऐसे बहुत सारे यूथ डिसअपियर होने लगे, घर वालों को पता ही नहीं चल रहा है, ठीक है, कि जिंदा भी है कि नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर उसे मार भी दिया गया तो घर वालों को पता ही नहीं जा रहा है और चोरी छुपे उसे उसका अंतिम संस्कार कर दिया जा रहा है। तो इस तरह से जब यूथ डिसअपियर हो रहे थे तो इस इस मैटर में inquiry by its own initiative कौन घुसता है? Human Rights Commission. और ये एक सिग्निफिकेंट अचीवमेंट रहा है उसका कि उसने वहां पे अभी जैसे रिसेंटली 2012 में, मतलब 83 से कंपेयर करो तो 12 रिसेंट है, ठीक है, तो वहां पे कुछ कंपनसेशन के लिए जो एनएचआरसी ने पिटिशन डाली थी, ठीक है, फोर्स किया था जो एनएचआरसी ने, तो वो कंपनसेशन मिलेगा पंजाब में फैमिलीज को। तो इस तरह से क्या है कि ये एक अचीवमेंट रहा कि हाँ एनएचआरसी ने ह्यूमन राइट्स के लिए काम किया और सक्सेस पाई। वैसे ही क्या है, an investigation and trial of Gujarat riots, तो गुजरात रॉयट्स में जो जो लोग थे तो उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चलाना, ट्रायल चलवाना, ठीक है, मतलब कहीं असली मुस्लिम छूट के ना निकल जाए, तो ये सारी चीजें करना, तो ये भी एक अचीवमेंट रहा है। गुजरात रॉयट्स के बारे में जानते हैं आप, गुजरात में जो दंगे हुए थे, तो National Human Rights Commission का ये क्या रहा है, एक मेजर अचीवमेंट रहा है। ये जो फोटोज है ना, ये दो photos, these are the photos showing the Gujarat riots, ठीक है, गुजरात रॉयट्स के उस टाइम पे ये जो फोटोज थी तो ये बाहर आई थी, जैसे कि ये बताती है कि कितना दर्दनाक वो मंजर रहा था, ठीक। ये हो गया Gujarat riots case where its intervention proved effective, ठीक है, तो जहां पे उसका इंटरवेंशन बहुत इफेक्टिव प्रूव हुआ कि यार एनएचआरसी के होने से फर्क पड़ा है ऐसा, ठीक है, ये हो गया। अब लिमिटेशन की भी बात कर लेते हैं। अब देखो हमने सारा सब कुछ अच्छा देख लिया, लेकिन एनएचआरसी के कुछ लिमिटेशंस भी हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे टाइगर क्यों आ गया, तो जैसे हम कहते हैं ना बिना शेर वाला दांत, तो कुछ वैसी ही कहानी है, वैसे ही शब्द यूज भी किए गए एनएचआरसी के लिए, ठीक है। टाइगर विदाउट टूथ क्या है, तो the commission does not have the power of prosecution. Commission देख लेगी कि ये इंसान मुजरिम है, लेकिन कमीशन उसे, मतलब National Human Right Commission उसे सजा नहीं सुना सकता है। तो सबसे बड़ी लिमिटेशन क्या है, the commission does not have the power of prosecution, commission किसी को प्रोसिक्यूट नहीं कर सकता है। दूसरा, it can merely make recommendations to the government, ठीक है, क्या है कि अब वो प्रोसिक्यूट नहीं कर सकता, वो गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन दे सकता है कि यार भैया ये ये गलत हुआ है। अब वो गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट क्या एक्शन ले रही है। आया समझ में? तो एक्शन नहीं ले पा रही है एनएचआरसी, वो क्या कर सकती है, सिर्फ अपनी आंखों से देखना, रिपोर्ट तैयार करना, ये कर सकती है, एक्शन नहीं लेती है वो। और recommend to the court to initiate proceeding based on the inquiry at its conduct, ठीक है, तो क्या है वो गवर्नमेंट को या फिर कोर्ट को रिकमेंड कर सकती है, आ, मतलब उस तरफ दिखा सकती है चीजें, बाकी करना अल्टीमेटली कोर्ट्स या गवर्नमेंट को ही होगा। तो ये लिमिटेशन है कि उसके पास अपनी खुद की कोई पावर नहीं, ठीक है, अपने कंधे पे बंदूक नहीं उठा सकती है वो, ठीक। ये हो गया एनएचआरसी के बारे में, National Human Rights Commission के बारे में। अब देखो Chapter की कहानी अगर बात की जाए तो Chapter कहां तक आ गया हमारा, ठीक है, Chapter पे भी ध्यान दे थोड़ा सा। स्टार्ट किया हमने फंडामेंटल राइट्स से, फंडामेंटल राइट्स क्यों जरूरी, ये वो सारी चीजें, फंडामेंटल राइट्स पढ़ लिए पूरे छह के छह, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज और National Human Rights Commission के बारे में पढ़ लिया।
अब आपके Chapter में जो है, तो वैसे Chapter अगर देखें तो rights in the Indian Constitution है, ठीक है, लेकिन इन राइट्स के साथ साथ में एक और टॉपिक भी आपके पास में, directive principles of state policy, ठीक है। ये क्या चीज है, डीपीएसपीज क्या है, इस चीज को हम नेक्स्ट वीडियो lecture में कवर करने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो lecture में डील करने वाले हैं। आई होप यहां तक चीजें क्लियर है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.